प्रेंड्स मैं हूँ युवराद मिश्रो और आप देख रहे हैं और एक्सपर्ट सो भाई यहाँ पे टाटा मोटर्स अपनी कर्व को कल अन्वील करने वाला है भारत एक्सपो में यहाँ पे फूल एक्स्टीजियर जो है रिवील्ड हो गया है विट फीचर इंजन स्पसिफ वाले हैं कर्व के बारे में यहाँ पे बाई कर्व में आपको जो है मैं पिचर डाल दे रहा हूं एक्स्टीजियर की जो कि अभी टाटा मोटर्स ने ओफिशली रिलीस कि इसमें आपको साइड से और स्पोर्टी एलोई विल्स देखने को मिलते हैं बिग बोल्ड क्लैडिं ताकि आप देख सकते हैं बाकि हम लोग इंजन स्पेसिफिकेशन्स और ऑप्शन्स की बात कर लें तो बाई टाटा कर्व में आपको थ्री इंजन ऑप्शन्स देखने को मिलने वाले हैं जो कि बाई कंफर्म कर दिया है टाटा मोटरिस ने 1.5 लिटर डीजल इंजन जो कि नेक्स्वन में आता है वह आपको आपको इंजन देखीने को मिलेगा 1.2 लिटर पेट्रोल इंजन जो की आपको नेक्स्वन में आता है वह वाला देखने को सेम मिलने वाला है and a one new नीउग ँचैन 1.5 लिटर TGDI पेट्रोल इंजन और यह नूग है जो की हारे साफारी में भी आने वाला है, यहाँ पर हम लोग आपको एक और बात बता दें, जो डीजल इंजन है, वो सिर्फ अभी manual gearbox के साथ आएगा, no DCT, no AMT, तो भाई वो in future आएगा, यहाँ पर 1.2 लिटर पेट्रोल इंजन में आपको DCT gearbox देखने को मिलने वाला है, पावर फिगर्स हम तीनों इंजन की बता दें, तो भाई आपको जो है, डीजल इंजन में 1.115 भी अजपी and 260 अनम आफ टॉर्क देखने को मिलेगा, 1.2 लिटर पेट्रोल इंजन में जो है, वो आपको टाटा कर्व में आपको मिलने वाला है, जो कि भाई बहुत इंसेन पावर फिगर्स है, कि अगर हम लोग कर्व वेट और बॉडी और इंजन स्पेसिफिकेशन को देखें, फिनोमेनल कॉम्बिनेशन बैठ रहा है, यहाँ पे आपको जो है, इस स्पेसिफिकेशन के साथ सा दी गई है, तो भाई यहाँ पे क्रेटा से 20mm जो है, वो वाईडर है, और यहाँ पे भाई 5mm जो है, वो शौट है क्रेटा से, तो भाई यहाँ पे 422 लीटर वो बूट स्पेस इपीश में परवाईड किया जा रहा, यहाँ पे सब कुछ जो है, वो Tata Motors ने रिवील कर दिय 422 liters of boot space is ample enough boot space for curve and यहाँ पर आपको जो है इसकी pricing जो है around 20 lakh rupees top model जाएगा and यहाँ पर next quarter यानि half of June, July के आसपास आपको जो है इसकी launching आप देखने को देख सकते हैं because कल unveil कर दी जाएगी and अगर आप आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो like कर दीजे, subscribe कर दीजे